चेहिन वन्ने मातरम दोस्तों आज किस वीडियो में जानेंगे हम देश दुनिया के तमाम सबसे बड़ी ख़बरे तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे पुर्य राश्पती प्रणमुखर जी की तब्यद अब और जादा सीरियस हो चुके वो वेंटी लेटर पे आ चुके ज जानेंगे इस ख़बर को विस्तार से उनके विस्तार से जिया दोस्तों साथी अगी खबरें बताएंगे पैंगोंग जील के दच्छडी किनारे में भारत चीन से नाव में जो है जड़प एक बार फिर से देखने को मिली है जानेंगे इस खबर को विस्तार से इस वीडियो के अंदर साथ ही हम आपको बताएंगे आगरा में एक जो है दिन दहला दिर्वानी घटना सामने निकल के आ रही है आगरा में एक ही परिवार के तीन लोगों को हत्या करके उनके सब को जला दिया गया जानेंगे इस खबल को विस्तास इस वीडियो के अंदर और बताएंगे हम बात कर लेते हैं आगकी सबसे बड़ी खबर जिया दोस्तों देश में से में चीन को लेके लगातार जो है एक अलग सा महल बनता जा रहा है क्योंकि चीन अपनी हरकतों से जिया दोस्तों बाज नहीं आ रहा है हम बात कर रहे हैं एक नई खबर के बारे में जिसमें कहा ग सेनिकों ने बादशीत से इतर जाते हुए मुव्मेंट आगे बढ़ाया पैंगोंग जील के दच्छी किनारे पर चीनी सेनिकों की गत्विदियों पर भारती सेना ने विरोध किया प्रेस कॉंफरेंस बीरो की रिलिश की अनुसार सेना ने चीन को आगे बढ़ने ने दिया भ लगातार जो है अंतराष्टी बॉर्डर्स पे एक बार तनाव देखने को मिल रहा है लेकिन मोधी सरकार अभी तक इस मामले को पुरी तरह से निप्टाने में असफ़ल नजर आती हुई दिख रही है हम बात कर प्रदारमंतिर जान में जिनमें उनने कहा था कि भारत की जम लगातार कुछ चीजों को छुपाते हुई नजर आ रही है और इस तमाम चीजों को लेके सोचल मीडिया के प्लेटफांस पर उनकी बड़ी कड़ी निंदा की जा रही है तो चलते हैं अपने अगली खबर की तरफ जिया दोस्तों देश की सबसे बड़ी समस्या इस समय है क 37 लाग जो है मामले अभी तक रजिस्टर किये जा चुके है और अभी तक मरने वालों की संख्या में जिया दोस्तों बहुत ही जादा इजाफा होते हुए पिछले 24 गंटे में 948 लोगों ने अपने इस भेंकर विमारी के विज़े से अपनी जान गवा चुके हैं बात करें महराश्टा जहां पर केंदर बिंदू लगातार करोना वायरिस बना हुआ है यहां पर अकेले 7,64,000 मामले रजिस्टर किये जा चुके हैं और यहां पर मरने वालों के संख्या 24,103 के करीब पहुँच चुकी है तो यह देश में जिया दोस्तों बहुती बड़ी समय से लग 300 आकड़े थे तो भारत में सकती से लगडाउन किया गया जिसकी वज़े से कई लोगों की रोजगार चली गई कई लोग पैदल जाने के लिए मजबूर हो गया अपने गाह और जिसकी वज़े से काफी लोग ऐसे हैं जो अपने इस भहेंकर जर्नी यानि इस पैदल जर्नी पर निकल क्या रही है रिया चकरवार्ती को लेकर लेकर सिभिया ने समन बेजा और आझ साड पूस्ताच की जाएगी जैदोस्तों आपकी जानकाइं के लिए बता दू कि रिया चक्रवति ने आस्ता को दिये एक इंटर्वी में बताए साभ साभ कि किस परकार से रिया चक्रवति ने कहा कि सुसान सीङ राजपूत को लेकर उनकी तरब से money laundering का कोई भी मावला सामने नहीं आया है उनसे ED ने पुस्तास की CBI ने पुस्तास की मुंबई पुस्तास की लेकिन अभी तक money laundering को लेकर कोई भी खुलासा नहीं हुआ है तो चलते हैं अपने अगली खबर की तरह जिया दोस्तों अगली सबसे बड़ी खबर निकल के आ रही है सिच्छा जगत को लेके जहां देज में तमाम राज्यों में जहां बार प्राक्तिक आपड़ा आई हुई है जिया दोस्तों साथ ही करोना की महामारी जो अप पुरी पर अड़ी होई है सिसको लेकर के देज भर में जो है आंदोलन चलाया emicला जा है चाहीज़ा यह जो इंजीनियर होट किस लेबल पर ये जी और के एक्जाम के लिए के लिए सहांग्य और नहीं पसलिशा चना-जिलैघ्ध मसाइबिस त्वी में तमाम चीजों मुदी सरकार की कई बार अलोचना की गई कि इस बार एक्जाम को कुछ महीनों के लिए पोस्पोन कर दिया जाना चाहिए ताकि बार शैसी आपदा से जब आदमी निकल जाये यानि बच्चे बाहर आ जाये तब जाके उनका एक्जाम्स लेना चाहिए लेकिन सरकार इसके पर अपने अड़ी हुई है जित पे और वो एक्जाम्स लेने वाली है तो चलते हैं अगली खबर की तरफ जो अगली खबर सबसे बड़ी आ रही है युनिवर्सिटी को लेकर यूजिसी ने जिया दोस्ते गाइडलाइन जारी की जिसमें कहा गया था कि 30 सिदंबर तक सभी राज्यों को अपने एक्जाम्स को लेना होगा जिया दोस्तो बिना एक्जाम्स लिए वो अंतिम वर्स के बच्चों को पास नहीं कर सकती इस मामले को सुप्रीम कोर्ट में घ से बत्तर होते जा रहे हैं पिछले 24 जंडों की बात करें तो 78,000 से ज़्यादा नए मामले करोना वायरिस के सामने आ रहे हैं बात करें आभी वाओ को की कमेंट्स की तो जिया दोस्तों कई माबापने या बच्चों के माबापने साब सब कहा कि किस प्रकार के देश में चाहे गौर्णनेंट के आफिसेश हो चाहे लोगसभा हो चाहे राजसभा हो चाहे सुप्रीम कोट ही हो चाहे हाई कोट हो सब कुछ बंद है लेकिन बच्चों के इकजाम फिजकली कराना चाहिए क्योंकि उन्होंने पूरे तरह से एतियात इंतिजाम किये हैं तो क्या संगर के बैठी हुई है और लगातार बच्चे उपर पर प्रेसर बना जा रहा है कि वह एक्जाम दे अब इस हालात को लेके जिया दोस्तों आज कुछ नया फैसला आने वाला है जानेंगे इस खववे विस्तार से चलते हैं अगली खबर की तरफ जिया दोस्तों अगले पुष्टी कर दी है कि अब साथ सितंबर से आप सभी के लिए मेट्रो टेने खोल दी जाएंगी तो आप सभी के लिए अच्छी अपडेट निकल के आ रही है अब बात करते हैं जिया दोस्तों देजबर में चला जा रही है अनिस्चित काल के लिए लेकिन इस धर्माने में चल रही है इसके लिए आपको हमें कमेंट करना होगा जिया दोस्तों क्योंकि बहुत ही लंबी लिस्ट है और इसके लिए आपको क्या करना होगा कमेंट बॉक्स में आपको के रूट का नाम लिखना होगा जैसे आप दिल्ली से पंजाब जाना चाहते हैं हर्याना जान परिवार के तीन लोगों की हत्या करके सव को जला दिया गया यह बड़ी घटना निकल के सामने लगातार जिया दोस्तों यूपी के आगरा में ट्रिपल मडर की संसनी खेजवारदात सामने आई है एक ही परिवार के तीन लोगों की हत्या करके उसके सव को जलाने के लिए आग लगा दी सुमवार की सुबर तीनों के सव जली अवस्ता में घर के अंदर मिले मरने वालों में पती पत्नी और जवान बेटा सामिल है पुलिस का कहना है कि हत्या के सव को जलाने का प्रयास किया गया प्रतीत होता है एडी सी साइट पुलिस के आला अपसर घटना सलव पहुचे और सव को पोस्पार्टम के लिए भेज दिया गया यह लगा था दूसरा ऐसा मामला है जो देश में दिन दला देने वाला इसके पहले भी आपने देखा लखन निकला पड़ा और पुलिस जात में जुटी होई है जानकाली के मुताबिक घटना थाना एत्मदॉला के नगला किसनलाल की है यहां मुल रूप से मतुरा के बल्देव के चौंबा बंबा निवासी सत्तावन वर्सी रामवीर करीब 30 वर्से रह रहे थे तीन कमरों के घर मे वो बाहर के कमने में पर्चून की दुकान करते थे परिवार में रामवीर के साथ उनकी 55 वर्सी पतनी मीरा और बेटा 23 वर्सी बबलु था बताया जा रहा है कि रात साड़े 11 बजे परचून की दुकान खुली रही थी सुबह 5 दुकान खुल जाती थी रविवा शाम को ही रगवा ससुराल से लोटकर घर आये थे फिलाल जो है सरकार जो है पुलीस यानी इसके पर बजाए कारवाई कर रही हो बहुत ही जल्द जिसके जो कातिन है वो सामने आएंगे तो दोस्तों अमीद करता हूं कि आज का वीडियो आपको पसंदा आज वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले